नमस्ते सदा वत्सले मातृभूमि। आज हम लोग चर्चा करने वाले हैं पश्चिम बंगाल के पूर्व चीफ सेक्रेटरी, जिन्होंने अपने आप को कहा कि मैं पूर्व चीफ सेक्रेटरी हूं, और उनकी जगह एक द्विवेदी जी वहां के चीफ सेक्रेटरी बने। ये जो चीफ सेक्रेटरी का गेम है, ममता बनर्जी ने पलटने का भर, भर, भरसक प्रयास किया। सेंट्रल और स्टेट, यानी कि ममता बनर्जी जिस प्रकार से अपने आप को फेडरल स्ट्रक्चर का पार्ट नहीं मानती, या जिस प्रकार से वो सेंट्रल अथॉरिटीज़ की अवहेलना करती आई हैं, जनता जो उनके ख़िलाफ़ वोट देती है उसके लिए जिस प्रकार से वो एक्टिविटी करती आई हैं, वो बड़े शर्म की बात है। सेंट्रल अथॉरिटीज़, हम सब जानते हैं कि राज्य कैसे बने, उन राज्यों में क्या चक्कर चल रहा है और इन राज्यों की क्या वैल्यूएशन है और कैसे इन राज्यों को डील किया जाएगा। हालांकि मैं उस पर चर्चा करूंगा कि फेडरल स्ट्रक्चर में क्या डॉक्टर अंबेडकर ने कहा और क्या वैल्यू रहती है स्टेट की। इन सभी बातों पर चर्चा करते हुए मैं आज का जो नया विवाद है, उस विवाद पर सेंट्रल गवर्नमेंट ने जिस प्रकार से स्टेप लिया, वो स्टेप मुझे लगता है कि अपने आप में एक अद्वितीय इलस्ट्रेशन है। इसको मैं दूसरे शब्दों में कहूँ कि ममता बनर्जी ने इस्तीफ़ा दिलवा कर जो सिद्ध करने की कोशिश की थी कि बंदोपाध्याय जी आप चिंता मत करिए, आप चीफ सेक्रेटरी के पद से इस्तीफ़ा दीजिए, हम आपको अपना चीफ एडवाइज़र घोषित कर देंगे। उस मामले में भी सेंट्रल गवर्नमेंट ने एक नया ऑर्डर जारी किया। एक उस ऑर्डर में अब बंदोपाध्याय की नौकरी खतरे में है। इसके अलावा बंदोपाध्याय केवल अपनी नौकरी नहीं, देश भर के ब्यूरोक्रेट्स जो रिटायर हो जाते हैं, जिनकी ट्रांसफ़र पोस्टिंग होती है, जिनको बाद में कुछ ना कुछ मानदेय पर रखा जाता है, सरकार के डिफरेंट पदों पर वो रहते हैं, उनके सबके, उन सब के डेजिग्नेशन, उन सब की पोस्टिंग अब ख़तरे में आ गई है। यहाँ तक कि जो राज्य सरकारें ऑब्लाइज करती थी अधिकारियों को रिटायरमेंट के बाद, वो भी अब खपले, खप, घपले में पड़ गई है। और अब मुझे लगता है कि पूरे देश के लिए संकट खड़ा कर दिया है बंदोपाध्याय ने। बंदोपाध्याय का मामला क्या था, इस मामले में हमें लगता है कि देश को पता है, फिर भी एक बार फिर से उसको कानूनी रूप से तय करते हैं। डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट, जो डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट है उसमें डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी बैठती है, जिसको आप एनडीआरएफ भी कहते हैं। डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट है। डिजास्टर एक्ट के तहत राज्य में डिजास्टर मैनेजमेंट का जो चीफ ऑफिसर होता है वो चीफ सेक्रेटरी होता है। ये सुमोटो, ये, ये, ये इसको हम कहें कि एक्ट ऑफ ऑटोमेटिकली वो एक्स ऑफिशियो चेयरमैन होता है। एनडीआरएफ का चेयरमैन प्रधानमंत्री होता है पूरे देश में, और डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट के तहत राष्ट्रीय स्तर पर प्रधानमंत्री होता है और हर राज्य में उसका जो चीफ सेक्रेटरी रहता है वो उसका स्टेट का चीफ रहता है। अब सवाल ये आता है कि यास जिस समय वहाँ पर आया और माननीय प्रधानमंत्री जी ने यास का दौरा करने के बाद चीफ सेक्रेटरी और मुख्यमंत्री को बुलाया और वहाँ के लोडर, लोकल लीडरशिप को बुलाया, तो लोकल लीडरशिप से मतलब वहाँ के मुख्यमंत्री और जहाँ पर वो बैठक थी उस मिदनापुर के, के डिस्ट्रिक्ट के कुछ विधायकों जिसमें शुभेंदु अधिकारी शामिल थे। शुभेंदु अधिकारी के बारे में मैंने बताया था कि शुभेंदु अधिकारी से चूँकि ममता बनर्जी हार गई, इसलिए उनको फेस करने में उनको बहुत सारी समस्याएं आएंगी, क्योंकि वो देश के लिए नहीं, वो अपनी, अपने अहम के लिए लड़ रही थी। इसलिए शुभेंदु अधिकारी अगर वहाँ पर बैठेंगे तो ममता बनर्जी को बड़ी ग्लानि महसूस होगी। इसलिए शुभेंदु अधिकारी के मामले में ममता बनर्जी ने उस समय गवर्नर से बात करी और माननीय गवर्नर से कहा कि अगर शुभेंदु अधिकारी उसमें रहने वाले हैं तो मैं नहीं रहने वाली। लेकिन जिस समय ये, ये, ये गवर्नर ने तय किया था कि लोकल के विधायकों को हम बिठाएंगे, तो जिस समय माननीय प्रधानमंत्री जी वहाँ पर आए उस समय ममता बनर्जी और उनके चीफ सेक्रेटरी को वहाँ रहना था। गवर्नर, चीफ सेक्रेटरी, मुख्यमंत्री और लोकल के विधायक और जो डिजास्टर मैनेजमेंट के दूसरे अधिकारी राज्य के हैं उनको रहना था। तो डिजास्टर मैनेजमेंट के चीफ के नाते या <clears throat> अध्यक्ष के नाते, स्टेट के, स्टेट के प्रिंसिपल ऑफिसर के नाते वहाँ चीफ सेक्रेटरी को रहना अनिवार्य था। ममता बनर्जी अगर नहीं रहती हैं उस बैठक में या कोई मुख्यमंत्री नहीं रहता है तो एक बार कहा जा सकता है कि भाई उनका क्या उखाड़ लोगे। लेकिन चीफ सेक्रेटरी जो सरकार का एम्प्लॉय होता है, केंद्र का एम्प्लॉय होता है, राज्य को डिप्यूटेशन पर दिया होता है, वो केंद्र के अधिकारी अगर डिजास्टर मैनेजमेंट का ऑफिसर है और वो प्रधानमंत्री की बैठक में नहीं आता तो डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट के तहत वो अपराध है और ऐसा करने पर दो साल तक की सज़ा के प्रावधान है। रिगरस इम्प्रिजनमेंट, नौकरी से जाना और बहुत कुछ जो एडमिनिस्ट्रेटिव कार्रवाई हो सकती है। हालांकि प्रधानमंत्री की बैठक में <clears throat> वो नहीं पहुंचे तो प्रधानमंत्री के अपने जो ऑफिसर्स थे उन्होंने फ़ोन करके पूछा कि आप आना चाहते हैं, नहीं आना चाहते हैं, ये अभद्रता होगी और इसमें बड़ा आपको समस्याएं खड़ी हो जाएंगी। चीफ सेक्रेटरी ने कहा होगा कि मैं प्रधानमंत्री की बैठक में जाऊंगा क्योंकि मैं डिजास्टर मैनेजमेंट का चीफ अधिकारी होता हूं और मेरा सर्वोच्च अधिकारी डिजास्टर मैनेजमेंट के मामले में माननीय प्रधानमंत्री जी हैं, मैं इसलिए उनकी बैठक में जाऊंगा। ममता बनर्जी उनको अपने साथ लेकर आई और ममता बनर्जी कुछ समय बाद ही, एक दो मिनट बाद ही कह के निकलनी, क्योंकि शुभेंदु अधिकारी को देखा होगा तो और पस्त हो गई होंगी, ये कहते हुए निकलनी कि मुझे दूसरी बैठक में जाना, और उनके साथ चीफ सेक्रेटरी भी चले गए। अब चीफ सेक्रेटरी का जो एक्सटेंशन था केंद्र सरकार ने करके रखा था, वो एक्सटेंशन में बीइंग ए चीफ सेक्रेटरी रहे या आवश्यक नहीं, एक्सटेंशन केंद्र सरकार ने कर दिया। अब यहाँ पर दो तीन प्रश्न नए खड़े हुए।
और जो केंद्र ने नई कार्रवाई की है, दो तीन प्रश्न ये खड़े हुए कि जब केंद्र सरकार ने उनका एक्सटेंशन कर दिया और, और उनको गृह मंत्रालय में बुलाया गया, ministry of department of personnel में बुलाया गया, तो क्या वो अपने मन से इस्तीफा अगर देते हैं तो उनके आफ्टर रिटायरमेंट बेनिफिट दिए जाएंगे? क्या उनको रिटायर्ड माना जाए या फिर वो इस्तीफा देकर चले गए ये माना जाए? क्योंकि एक्सटेंशन तो हो चुका, उनकी रिक्वेस्ट पर एक्सटेंशन हुआ और चूंकि एक्सटेंशन हो चुका है इसलिए कंटिन्यूएशन ऑफ सर्विस माने जाएंगे। कंटिन्यूएशन ऑफ सर्विस अगर उनकी है तो फिर उन्होंने अब इस्तीफा दिया है तो वो इस्तीफा है या रिटायरमेंट है? एक्सटेंशन वो कैसे मना कर सकते हैं कि मुझे एक्सटेंशन नहीं चाहिए, क्योंकि एक्सटेंशन तो मांग चुके हैं और केंद्र सरकार उसको दे भी चुकी है और उनकी जॉब कंटिन्यू भी हो गई। तो एक सवाल तो ये पैदा होगा ही कि रिटायरमेंट माना जाए या फिर ये उनके द्वारा इस्तीफा माना जाए। अगर उनके द्वारा इस्तीफा माना जाता है तो आफ्टर रिटायरमेंट कोई बेनिफिट नहीं दिया जाएगा, और अगर ये रिटायरमेंट माना जाए तो फिर जिस समय वो पोस्ट पर थे, चूंकि वो 31 तारीख को रिटायर होने वाले थे और 28 तारीख को बैठक माननीय प्रधानमंत्री जी की थी, तो 28 तारीख को अनुपस्थिति किसी अधिकारी की वो ड्यूरिंग द जॉब मानी जाएगी। अगर मैं ये कहूं कि 31 के बाद वो रिटायर भी माने जाएंगे, ये एनोमली है जो क्रिएट होगी और अब उसका फैसला मुझे लगता है कि कोर्ट तक जाएगा ही जाएगा। तो इस मामले में 28 तारीख को चूंकि एब्सेंट हुए इसलिए डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट के तहत उनको नोटिस कर दिया गया और इसको अभद्रता मानी गई और उनसे पूछा गया है शो कॉज नोटिस, चूंकि प्रिंसिपल ऑफ नेचुरल जस्टिस के तहत कॉन्स्टिट्यूशनल प्राविधान है कि अगर किसी अधिकारी को हटाया जाएगा तो उससे पहले उसको सफाई देने का मौका अब अवश्य दिया जाएगा, उनके खिलाफ कोई कार्रवाई हो उससे पहले उनको शो कॉज नोटिस दिया जाएगा प्रिंसिपल ऑफ नेचुरल जस्टिस के तहत, और वो जब जवाब से, जवाब से डिससेटिस्फाइड डिपार्टमेंट होगा तो फिर उनके खिलाफ डिसिप्लिनरी एक्शन लेगा। सवाल यहाँ पर यह पैदा होता है कि ये जो डिसिप्लिनरी एक्शन है केंद्र सरकार के द्वारा वो क्या उनके रिटायरमेंट के बाद लिया जा सकता है? तो केंद्र ने जब नोटिस किया तो उन्होंने कहा जिस समय आपने अभद्रता की, जिस समय आपने डिसरिस्पेक्ट की, जिस समय आपने डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट का उल्लंघन किया, उस समय आप जॉब पर थे, तो इसलिए आपकी उस समय जवाबदारी बनती है और उसमें 2 साल तक की सजा है। ममता बनर्जी ने उनसे उनके एक्सटेंशन को ये इस्तीफा दिलवाकर ये, ये कहा कि भाई उन्होंने इस्तीफा दे दिया है, तो मैं अगर कहूँ कि आफ्टर रिटायरमेंट बेनिफिट वो नहीं भी लेना चाहते तो कोई मुख्यमंत्री अगर ज़्यादा मेहरबान हो जाए तो जितना रिटायरमेंट पर बेनिफिट मिलेगा उससे हज़ारों गुना ज़्यादा दे सकता है। और एडवाइज़र के लिए तो कोई सैलरी का अंत ही नहीं होता, एक छोटा सा ऑर्डिनेंस पास करना होता है या गवर्नमेंट को ऑर्डर पास करना होता है और उस ऑर्डर में वो अपने एडवाइज़र को कोई भी पेमेंट देने को तैयार रहता है। हालांकि वो अभी तक ऑनरेबल कोर्ट में क्वेश्चन नहीं बना है, लेकिन भविष्य में बनेगा ऐसा मुझे अनुमान है। सवाल यहाँ पर आता है कि वो बेनिफिट नहीं लेते तो और चीफ एडवाइज़र रहते हैं तो भी बहुत कुछ लाभ हो जाएगा। आज केंद्र सरकार ने एक नया नोटिफिकेशन जारी किया और एक ऑर्डर किया, और बड़ा ख़तरनाक ऑर्डर है वो। उस ऑर्डर में केंद्र सरकार ने सभी राज्यों के चीफ सेक्रेटरी को लिखा कि कोई भी पोस्ट रिटायरमेंट अधिकारी की पोस्टिंग तभी हो सकती है जब सीवीसी से उसका क्लैरिफिकेशन ले लिया जाएगा। सीवीसी का मतलब हो गया चीफ विजिलेंस कमीशन से उसका क्लैरिफिकेशन अगर नहीं आता है तो फिर उस अधिकारी को कोई भी राज्य सरकार या कोई भी गवर्नमेंट उसको अपने अपने यहाँ किसी भी प्रकार का कोई जॉब ऑफर नहीं कर सकती। ये बात ऑनरेबल और ये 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 बात कही गई है ब्यूरोक्रेट्स के मामले में। मैं कहता हूं केवल ब्यूरोक्रेट्स के मामले में क्यों, ये बात तो जजेस के मामले में भी होनी चाहिए और अन्य अधिकारियों के मामले में भी होनी चाहिए, या किसी भी प्रकार का कोई भी व्यक्ति एडवाइजर घोषित किया जाए उससे पहले विजिलेंस से उसकी अनुमति, विजिलेंस से उसका क्लैरिफिकेशन आना ही चाहिए। Even for the case of ministers also, मंत्री बनाने से पहले भी विजिलेंस से अनुमति होनी चाहिए। लेकिन ये सब कुछ हमारे सामने ब्यूरोक्रेसी को कैसे इस्तेमाल करना है और क्या अपॉइंटमेंट करना है, इवन रिटायरमेंट से पहले भी वो एक इसी इसी तरह का एक मामला पीजे थॉमस का आया था। आप लोगों को याद होगा 2011 में यूपीए की गवर्नमेंट थी और पीजे थॉमस, आप समझ सकते हैं ना, पीजे थॉमस, थॉमस का मतलब आप समझ सकते हैं क्या है। तो सोनिया गांधी, सोनिया माइनो ने पीजे थॉमस को चीफ विजिलेंस ऑफिसर बना दिया, सीवीसी की उनकी नियुक्ति कर दी गई थी। उस बात को लेकर एक पीआईएल उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में गई और ये कहा गया कि पामोलिव मामले में, ये पामोलिव घोटाले के मामले में पीजे थॉमस मुख्य अभियुक्त हैं और अभियुक्त होने के नाते इनको सिविल इसको, इसको इनको विजिलेंस में बिठा दिया जाए तो ये और खतरनाक हो जाएगा। ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस, उस समय मिस्टर कपाड़िया चीफ जस्टिस हुआ करते थे, चीफ जस्टिस की बेंच ने यह घोषित किया कि कोई भी व्यक्ति <coughs> कोई भी व्यक्ति जिसका रिकॉर्ड ठीक नहीं है उस व्यक्ति को किसी भी अहम पोस्ट पर नहीं बिठाया जा सकता और पीजे थॉमस की नियुक्ति को उस समय अवैधानिक घोषित कर दिया गया था। जबकि पीजे थॉमस इस तरह की नियुक्तियां प्रधानमंत्री, लीडर ऑफ अपोजिशन की सहमति से होता है। लीडर ऑफ अपोजिशन उस समय सुषमा स्वराज हुआ करती थी और सुषमा स्वराज जी ने प्रधानमंत्री के निर्णय से डिससेटिस्फैक्शन जाहिर किया था। उसके बावजूद मनमोहन सिंह ने पीजे थॉमस का अपॉइंटमेंट कर दिया था। पीजे थॉमस के अपॉइंटमेंट को जब सुप्रीम कोर्ट ने निरस्त किया तो एक नई बात देश में आई कि कोई भी व्यक्ति ऐसा जिसके खिलाफ कार, कानूनी कार्रवाई चल रही हो, जिसके खिलाफ केसेस चल रहे हों और जिसके खिलाफ इंटेलिजेंस की क्लेरिफिकेशन, क्लियरेंस ना हो, उस व्यक्ति को किसी भी वैधानिक पोस्ट पर नहीं बिठाया जा सकता। अभी अभी जम्मू कश्मीर के ऑनरेबल गवर्नर ने ये ऑर्डिनेंस पास किया था कि जम्मू कश्मीर में किसी भी प्रकार का कोई भी employee local intelligence, Jammu Kashmir intelligence unit से अगर उसका क्लैरिफिकेशन नहीं आता तो उसको किसी को सैलरी नहीं दी जाएगी। इस मामले में आपको याद होगा कि चार पांच अधिकारी सीधे टर्मिनेट भी ऑनरेबल गवर्नर ने किए थे। क्या था मामला कि ये सोशल मीडिया पर या उनकी जो और प्रोफाइल्स हैं उनकी सारी डिटेल आपको देनी पड़ेगी सरकार को, और सरकार के जो विजिलेंस के ऑफिसर्स हैं या जो इंटेलिजेंस के ऑफिसर्स हैं वो आपकी सोशल मीडिया अकाउंट्स और आपकी सोशल एक्टिविटीज़ जम्मू कश्मीर में चेक करेंगे। अगर आपकी सोशल एक्टिविटीज़ या सोशल मीडिया पर आपके कुछ ऐसे कमेंट हैं जो कि जम्मू कश्मीर में भारत सरकार के कामों में अड़ंग, अड़बंगा अटकाते हों या डिसलॉयल्टी दिखा रहे हों, तो ऐसे लोगों को क्लियरेंस नहीं दी जाएगी और इनको सैलरियां भी नहीं दी जाएंगी। तो हमने ये बात बड़े आसानी से देखी कि जम्मू कश्मीर में वो चल गया, हालांकि हाई कोर्ट में वो चैलेंज हो गया, लेकिन अब केंद्र सरकार ने उसी ऑर्डर को, जो जम्मू कश्मीर सरकार का ऑर्डर था, उसी ऑर्डर को अब राज्य के लिए, अब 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 चीफ सेक्रेटरीज के लिए या ब्यूरोक्रेट्स के लिए लागू कर दिया है। और अब ब्यूरोक्रेट्स, यानी कि अब मैं ये कहूँ कि बंदोपाध्याय जो अब वहाँ लीगल एडवाइज़र या या चीफ एडवाइज़र बन गए राज्य सरकार के, वो चीफ एडवाइज़र के पद पर नहीं रह सकते पहले। क्यों? क्योंकि आदेश ये हुआ है कि जब तक सीवीसी से क्लेरिफिकेशन ना आ जाए तब तक किसी भी ब्यूरोक्रेट को रीअपॉइंट नहीं किया जा सकता आफ्टर रिटायरमेंट। तो बंदोपाध्याय तो चक्कर में फंस गए, और बंदोपाध्याय के इस चक्कर की वजह से एक अच्छा कानून देश में आ गया और एक अच्छी प्रेसिडेंट देश में पड़ गया। और वो प्रेसिडेंट ये है कि राज्य किसी भी मामले में किसी भी ब्यूरोक्रेट के अपॉइंटमेंट से पहले सीबीसी की क्लियरेंस के बगैर उसको नहीं बैठाया जा सकता। मुझे लगता है कि ममता बनर्जी ने एक दांव खेला था कि चीफ एडवाइज़र बनाकर उनको मर्जी होते उस प्रकार से डील करेंगे और धन के अंबार लगा देंगे, वो भूल जाएंगे कि चीफ सेक्रेटरी थे। लेकिन केंद्र ने जब ब्यूरोक्रेट्स के लिए ऐसी बाध्यता जाहिर की है तो इस बाध्यता से मुझे लगता है कि अब बंदोपाध्याय की मुश्किलें और ज़्यादा बढ़ गई हैं। डिजास्टर मैनेजमेंट में तो वो पहले ही फंसे हुए हैं, डिजास्टर मैनेजमेंट की वजह से उनको जेल तक होने के के की संभावना है कि वो दो साल जेल भी हो सकते हैं। लेकिन अब उनके अपॉइंटमेंट पर भी प्रश्न लगा दी। अब देखना यह है कि ममता बनर्जी उसमें कौन सा नया गेम खेलती हैं और ये कहना शुरू करें ममता बनर्जी कि नहीं, राज्यपाल ये ये जो चीफ एडवाइज़र है इनकी नियुक्ति मैंने की है और इस पर केंद्र सरकार कुछ नहीं कर सकती। बिल्कुल वैसे ही जैसे वो कह रही थी कि चीफ सेक्रेटरी को अगर केंद्र सरकार अपने पास बुलाना चाहती है तो वो मेरी कंसल्ट के बगैर नहीं बुला सकती और मैं उनको रिलीज़ नहीं होने दूंगी। तो ये दो तीन प्रश्न अब सरकार के सामने फंसे हुए हैं और मुझे लगता है कि इन दो तीन प्रश्नों का उत्तर कुछ दिनों में बहुत जल्दी ही आने वाला है। लेकिन एक संवैधानिक सुधार, एक एडमिनिस्ट्रेटिव सुधार, एक नया प्रेसिडेंट बंदोपाध्याय के चक्कर में आया, उसको सभी लोगों को स्वागत करना चाहिए। और मेरा मानना यह है कि जजेस को, एडवोकेट्स को या लीडर्स को या कोई भी प्रशांत किशोर जैसे एडवाइजर्स नियुक्त करे जाएं, उन सब की सीबीसी क्लैरिफिकेशन आनी ही चाहिए। एक एक घर में, छोटे से घर में मैं रहने जाता हूं तो फिर मेरा पुलिस वेरिफिकेशन होता है और तब मैं उसमें रह पाता हूं किसी दूसरे शहर में। तो इन लोगों के ऊपर पूरे प्रदेश का दायित्व तो बनता है, कभी-कभी पूरे देश का दायित्व तो होता है, कभी एक बड़ा जुरिडिक्शन इनका लगता है और इन लोगों का क्रॉस वेरिफिकेशन ना हो, ये कुछ हजम नहीं होता। लेकिन मुझे लगता है कि अब ये सब कुछ होने ही वाला है और केंद्र की सरकार ने जिस प्रकार इस पर निर्णय लिया है वो काबिल तारीफ़ है। तो बंदोपाध्याय दो साल जेल तो जाएंगे ही, उसके साथ साथ चीफ एडवाइज़र की पोस्ट से भी जाएंगे और अगर उनकी सर्विस को कंटिन्यू, उनके इस्तीफों को कंटिन्यूएशन ऑफ सर्विस माना गया तो उनके आफ्टर सर्विस जो रिकॉर्ड्स हैं या आफ्टर सर्विस जो उनके बेनिफिट्स हैं उन बेनिफिट्स से भी जाएंगे। इसलिए बंदोपाध्याय को अब व्यवस्था करनी चाहिए कि वो कब जेल जाएंगे और कैसे वो ममता के चंगुल से छूटेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद, आपने सुना। Thank you.